नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Alok Raj, welcome back to our YouTube channel easy life with Alok. दोस्तों इस वीडियो को गौर से देखिएगा। इस वीडियो में दोस्तों मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि जो लोग भी Peace token को Presale में बाई किया है और बाई करने के बाद दोस्तों आप लोग अगर एक Google form को नहीं फिलअप किया है, जो Peace token की टीम के द्वारा बार बार उस फॉर्म को भेजा जा रहा है, बार बार बोला जा रहा है कि इस फॉर्म को ज़रूर फिल करें, क्योंकि अगर इन फ्यूचर में किसी भी प्रकार का टेक्निकल एरर हो जाता है और सारे डाटे इरेज भी हो जाएंगे तब भी कोई प्रॉब्लम की बात नहीं रहेगी। अगर इस फॉर्म को फिलअप कर रखेंगे, अगर इस फॉर्म को फिलअप रहेगा तो वो बाद में डाटा इजी तरीके से फेच कर लेंगे, किन लोगों ने कितना इन्वेस्टमेंट किया वो डाटा फेच कर लेंगे। अगर टेक्निकल एरर हो गया और आप लोग फॉर्म फिलअप नहीं कर रखेंगे, जो जिनका फिलअप नहीं रहेगा दोस्तों तो उनका डाटा फेच करने में प्रॉब्लम होगी। इससे नुकसान आपका होगा कि आपका ट्रांजैक्शन मिल नहीं पाएगा और सारे पैसे आपको डूब भी सकते हैं दोस्तों। इसलिए Google form को भरना बहुत ज़रूरी है। तो देखेंगे इनका Google form किस प्रकार से है, मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ। अगर इनके ऑफिशियल Telegram channel पे आएंगे दोस्तों तो देखेंगे कि इनके थ्रू बार बार जो है ये Google form के बारे में बात की जा रही है। देखेंगे ये Google form का लिंक दिया गया है। यहाँ बोला जा रहा है dear dear Peace token family who bought our tokens in private presale, please, यहाँ देखेंगे please do fill the form. इस फॉर्म को ज़रूर फिल करें ताकि किसी भी प्रकार का टेक्निकल एरर हो तो आपको प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। तो इससे चलिए हम दोस्तों आपको दिखाते हैं इस वीडियो में किस तरीके से आप इस फॉर्म को फिलअप करेंगे। तो इसलिए दोस्तों रिक्वेस्ट है वीडियो को पूरा देखिएगा, बिना स्किप किए हुए देखिएगा, तभी सारी चीज़ें आपको समझ में आने वाली रहेगी दोस्तों। चलिए दोस्तों आप सीधा आगे बढ़ते हैं इस वीडियो में। लेकिन लेकिन दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो आपको अच्छी लगे तो एक लाइक कर देंगे दोस्तों, और चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो do subscribe right now. और साथ में दोस्तों ये मेरा Telegram channel है, जो लोग अभी तक Telegram channel से नहीं जुड़े हैं हमसे तो जल्दी से जुड़ जाइए, क्योंकि बहुत सारे ऐसे अपडेट आते हैं जिसका अपडेट मैं अपना Telegram channel पे देता रहता हूँ। तो चलिए दोस्तों अब आगे बढ़ते हैं। तो आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पर देखेंगे ये इनका Google form बना हुआ है। तो Google form जो बना हुआ है दोस्तों, तो आप क्या करेंगे, इसे क्या करना है, आपको फिल करना है। तो कैसे फिल करेंगे ये देखेंगे। सबसे पहले दोस्तों कि यहाँ पर दिया गया है ईमेल आईडी, आप क्या करेंगे एक ईमेल आईडी यहाँ डाल देंगे। दूसरा है दोस्तों ऐड फाइल्स, तो यहाँ पर क्या ऐड करेंगे, सिंपल है दोस्तों कि जो भी आपने जितना भी टोकन आपने बाई किया है तो Presale में जब टोकन को बाई करते हैं तो उसके बाद टो, उस टोकन को क्लेम करना पड़ता है। तो क्लेम करने के लिए अभी जितना भी टोकन बचा हुआ है क्लेम करना, उसका आप स्क्रीनशॉट रखेंगे। उस स्क्रीनशॉट को यहाँ क्या करना, ऐड करना है। जैसे कि मैं आपको दिखाता हूँ, ट्रस्ट वॉलेट में सीधा आप जाएंगे, ट्रस्ट वॉलेट में सीधा जाएंगे दोस्तों, और उसके बाद आपको क्या करना है, स्टेप बाय स्टेप आप देखते जाइएगा कि हम लोगों को क्या करना है। उसके बाद आप क्या करेंगे, सीधा जाएंगे डी ऐप्स में।
ध्यान से देखिएगा, सीधा आएंगे डी एप्स में। उसके बाद आपको चले जाना है कॉइन टूल पे। एक्चुअली में हम लोगों को जाना है तो डायरेक्ट इस लिंक पे भी क्लिक कर सकते हैं, या फिर जिनको नहीं पता चल रहा है तो वो क्या करेंगे, इनके ऑफिशियल साइट जो होता है Peace token का, वो क्लिक करेंगे हम लोग। Peace token फाइनेंस, इनका ऑफिशियल वेबसाइट का नाम है peace token finance dot in, ठीक है। ये फिलअप करेंगे, फिलअप करने के बाद सर्च करेंगे। सर्च करने के बाद दोस्तों इनके ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाएंगे। जब ऑफिशियल वेबसाइट पे आएंगे तो यहाँ पर एक छोटे सा काम करना है। क्या करना है? करना है दोस्तों कि ये यहाँ पर इथेरियम नेटवर्क सेलेक्ट है, तो इसे हम क्या करेंगे, सबसे पहले बाइनेंस स्मार्ट चेन पे कर लेंगे, क्योंकि बाइनेंस स्मार्ट चेन पे ही के नेटवर्क पे ही Peace token बनी हुई है, तो इसलिए हमें बाइनेंस स्मार्ट चेन के नेटवर्क को कर लेना है। फिर नीचे स्क्रॉल करेंगे तो आपको ज्वाइन Presale का ऑप्शन दिख रहा है, इस पर क्लिक करना है। क्लिक करेंगे तो उसके बाद आप कॉइन टूल एप्लीकेशन पे आ जाएंगे। जैसे ही यहाँ पर आएंगे दोस्तों तो यहाँ आपको इजी तरीके से शो करेगा कि आपने कितने टोकन बाई किए हैं और कितना टोकन क्लेम करना बाकी है। तो यहाँ देखो, देखेंगे दोस्तों यहाँ लिखा आ रहा है कि तीन लाख टोकन को क्या करना है, बाई करना है। तो दोस्तों ये तीन लाख टोकन को बाई करना है, इसी चीज़ों को आपको क्या करना है, स्क्रीनशॉट ले लेना है। तो चलिए हम क्या करते हैं, स्क्रीनशॉट ले लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने स्क्रीनशॉट ले लिया। अब इस स्क्रीनशॉट को Google form में जाएंगे। Google form में जाने के बाद उस स्क्रीनशॉट को अटैच कर देंगे, यानी ऐड फाइल पे क्लिक करके अटैच कर देंगे। तो चलिए आपको दिखाते हैं हम अटैच करके। सबसे पहले क्या करना है दोस्तों कि यहाँ पर एक ईमेल आईडी आप दे दीजिए, कोई भी ईमेल आईडी है तो दे दीजिए। उसके बाद ऐड फाइल पे क्लिक करेंगे। फिर सेकेंड टाइम में फिर से आपको लिखा मिल रहा है दोस्तों कि select files from your device, तो इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद जो स्क्रीनशॉट आपने लिया है उसे क्या करेंगे, सीधा हम ऐड कर देंगे। यहाँ फिर अपलोड का बटन है, अपलोड पे क्लिक करेंगे, ये फाइल जो है अटैच हो जाएगी। देखेंगे यहाँ फाइल एक अटैच हो चुकी है, तो इसी तरीके से आप अटैच हो जाएगी। नेक्स्ट है दोस्तों नाम, यहाँ नाम लिखना है तो नाम अपना लिख लेंगे। दूसरा पूछा जा रहा है how much BNB you have use to purchase, यानी कितना का इन्वेस्टमेंट आपने किया था इस टोकन को बाई करने के लिए, Peace token को बाई करने के लिए। तो जितना का मिनिमम इन्वेस्टमेंट है वो यहाँ पर भर देना है। तो यहाँ दोस्तों मैंने zero point zero two B N B का बाई किया था, इसलिए मैं यहाँ पर फिल भी कर दिया हूँ। नेक्स्ट जो स्टेप जो लोगों को प्रॉब्लम होती है यहाँ होती है ट्रांजैक्शन हैश में। यहाँ पर देखेंगे दोस्तों नीचे कॉलम बना हुआ है योर आंसर का, तो यहाँ क्या देना है, यहाँ पूछा जा रहा है कि आप जो है ट्रांजैक्शन हैश यहाँ पर डालना है। ये ट्रांजैक्शन हैश है और इस ट्रांजैक्शन हैश को कहाँ फिलअप करना है, यहाँ। लेकिन लोगों को पता ही नहीं है कि ट्रांजैक्शन हैश को आप कैसे पता करें। तो दोस्तों बहुत ही ईजी है ट्रांजैक्शन हैश को पता करना। उसके लिए सीधा आप आ जाएंगे दोस्तों इसके लिए आप क्या करेंगे दोस्तों, सीधा आ जाएंगे ट्रस्ट वॉलेट पे। ध्यान से देखिएगा तभी चीज़ें समझ में आएगी, स्किप नहीं करना है। तो इसके लिए दोस्तों आपको सीधा आ जाना है Telegram channel पे। हाँ, यहाँ देखेंगे Telegram channel पे आ जाएंगे। चैनल के आने के बाद दोस्तों यहाँ आ जाएंगे वॉलेट पे। अब बात आती है दोस्तों कि आपने किससे बाई किया था इस टोकन को, बीएससी स्मार्ट चेन से, ठीक है। हमको ट्रांजैक्शन हैश पता करना है तो इसलिए हम इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद आपको एक बार याद करना होगा कि हम किस डेट में Peace token को बाई किया गया है, इतना तो आपको बेसिक ध्यान रखना है। तो जैसे कि दोस्तों मैंने 21 तारीख को बाई किया था, तो 21 तारीख वाला स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट कॉल पे क्लिक करेंगे। करने के बाद ऐसा इंटरफेस आएगा, उसके बाद नीचे मोर डिटेल पे क्लिक करेंगे। तो जब हम मोर डिटेल पे क्लिक करेंगे दोस्तों तो यहाँ पर आपको ट्रांजैक्शन हैश मिल जाएगा। देख रहे हैं कि यहाँ जो है ट्रांजैक्शन हैश लिखा मिल रहा है, तो यही ट्रांजैक्शन हैश को आप क्या करेंगे वहाँ फिल करेंगे। तो एक बार वेरीफाई कर लेते हैं दोस्तों। यहाँ पर देखेंगे ये ट्रांजैक्शन हैश है और बीएनबी आपको लगा था। तो यहाँ पर इस ट्रांजैक्शन हैश को क्या करेंगे, कॉपी कर लेंगे। ध्यान से देखिएगा, यहाँ पर क्लिक करने पर कॉपी हो जाता है ट्रांजैक्शन हैश। अब
अब दोस्तों इस ट्रांजैक्शंस को, इस ट्रांजैक्शन हैश को कॉपी करने के बाद सीधा आ जाना है अपने Google form पे। तो देख लेंगे Google form कहाँ है दोस्तों। आ, अभी लगता है ये बंद हो चुका है, तो इसे हम फिर से वापस क्या करते हैं, ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद जो ट्रांजैक्शन हैश आपने कॉपी किया है, इसी तरीके से ट्रांजैक्शन हैश को पता करेंगे और पता होने के बाद आपको यहाँ क्या करना है, सीधा इस ट्रांजैक्शन हैश को यहाँ पेस्ट कर देना है, ठीक है। तो ट्रांजैक्शन हैश यहाँ दिया हुआ है दोस्तों, यहाँ पर आप क्या करेंगे, मैंने ऑलरेडी पेस्ट कर दिया है, तो आप लोग भी इसी तरीके से पता करके पेस्ट कर देंगे दोस्तों, ठीक है। सेकेंड चीज़ है, यहाँ पूछा जा रहा है कि बीएससी एड्रेस को यहाँ इंटर करना है जिससे आपने जिस टोकन को परचेज किया है। तो बीएससी एड्रेस कहाँ से मिलेगा, तो इसके लिए आपको जाना होगा ट्रस्ट वॉलेट में। यहाँ आने के बाद दोस्तों देखेंगे, यहाँ आ जाइए, वॉलेट में आ जाइए। वॉलेट में आने के बाद देखिए हम लोगों ने वाई किया था बीएससी से, यानी स्मार्ट चेन बीएनबी से किया था। तो इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ जो रिसीव का बटन दिया हुआ है इस पर क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद आप इसे इस एड्रेस को कॉपी कर लेना है। तो इसे हम कॉपी कर लेंगे और कॉपी करने के बाद सीधा Google form में आकर यहाँ पर हम बीएससी एड्रेस को पेस्ट कर देंगे। तो पेस्ट करने के बाद अब नीचे पूछा जा रहा है कि नंबर ऑफ क्लेमेबल टोकन, यानी कितने टोकन जो आपने Presale में बाई किया है, कितने टोकन है जिसे आपको क्लेम करना है। तो जितना टोकन देख लेंगे दोस्तों कितना क्लेम करना है, तो मुझे जो है करना है थ्री लाख टोकन है जो मुझे क्लेम करना है। तो मैं यहाँ थ्री लाख टोकन इंटर कर दूंगा, एक बार ध्यान से कर लेंगे।
फिर नेक्स्ट थिंग पूछा जा रहा है दोस्तों कि did you follow our official pages, अगर फॉलो कर रहे हैं तो यस और नो इसके अकॉर्डिंग कर लेंगे, तो मैं कर लेता हूँ यस। और उसके बाद पूछा जा रहा है दोस्तों एनी फर्दर क्वेरीज, अगर कोई भी क्वेरीज है तो आप यहाँ पर वो भी लिख सकते हैं, अगर नहीं है तो सिंपल नो लिख देंगे। नो लिखने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, एक बार वेरीफाई ऊपर से नीचे तक कर लेना है, हर कॉलम आपने फिल किया है कि नहीं किया है। तो चलिए देखते हैं स्टार्टिंग से। ईमेल आईडी मेरा दिया हुआ है, स्क्रीनशॉट मैंने ऐड किया है, नाम यहाँ से हट चुका है तो नाम को मैं फिर से एक बार लिख लेता हूँ। और उसके बाद आप यहाँ देखेंगे how much B N B you have used to purchase, कितना मैंने बी एन बी यूज़ किया था इसे परचेज करने, करने के लिए इस टोकन को, तो zero point zero two B N B मैंने यूज़ किया था दोस्तों। तो यहाँ पर मैं ये मेंशन कर देता हूँ, ये मेंशन इसी तरह कर लेंगे। ट्रांजैक्शन हैश दिया हुआ है, बीएससी एड्रेस दिया हुआ है, नंबर ऑफ क्लेमेबल मैंने फिल कर दिया है और ऑफिशियल पेजेस को फॉलो कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं ये भी मैंने मेंशन कर दिया और कोई क्वेरीज नहीं है। इतना फाइनल करने के बाद आप यहाँ सबमिट बटन पे क्लिक कर सकते हैं। और साथ में अगर चाहते हैं कि ये जो आपने रिस्पॉन्स दे रहे हैं, फॉर्म को फिलअप कर रहे हैं, तो इसका आपका एक कॉपी जो आपको सेंड करे तो इस बटन को ऑन कर लेंगे। तो इस बटन को क्या करते हैं, ऑन कर देते हैं। उसके बाद सबमिट बटन पे क्लिक करेंगे। जैसे ही सबमिट बटन पे क्लिक करेंगे तो आपका रिस्पॉन्स जो है वहाँ सबमिट हो जाएगा। देखेंगे यहाँ पर लिखा आ रहा है peace token finance, your response has been recorded. ठीक है, तो ये हो गया है। इस तरीके से आप Google form को इजी तरीके से फिलअप कर सकते हैं। यही प्रोसेस है दोस्तों। तो चलिए आज के इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो आपको अच्छी लगी है तो एक लाइक कर दीजिएगा और चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो do subscribe right now. Thank you, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।